Good Modicare morning friends, आज का ये जो टॉपिक ऑफ डिस्कशन है it is totally based on skin care. Skin care के ऊपर अगर देखा जाए, मोदी केयर के पास, हम लोगों के पास इतना अच्छा अच्छा प्रोडक्ट है, एक से बढ़कर एक प्रोडक्ट, लोगों को कंफ्यूजन आ जाता है कि पर्टिकुलर कौन सा स्किन में कौन सा प्रोडक्ट देना चाहिए। तो that is the reason मैं एंटायर प्रोग्राम को बास्केट में डिवाइड की हूँ, so that people will able to understand कि मेरे स्किन के हिसाब से मुझे कौन सा प्रोडक्ट यूज़ करना चाहिए। सबसे पहले मैं एक चीज़ बोलना चाहूँगी कि हर एक चीज़ का ना एक तरीका होता है, कोई भी चीज़ का एक तरीका होता है। जैसे फॉर एग्जांपल, एक बार में ही एक बच्चा दौड़ नहीं सकते, राइट? एक बच्चा जन्म लेते हैं, धीरे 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 करके वो बैठना सीखता है, फिर धीरे धीरे एक बच्चा क्रॉलिंग करना सीखता है, धीरे धीरे बच्चा दौड़ने लगता है। तो हर एक चीज़ का एक प्रोसीड्योर होता है। तो सिमिलरली अगर मैं सोचूं कि मैं बहुत सुंदर रहूंगी, मेरा बाल अच्छा होगा, मेरा फिगर अच्छा होगा, मेरा स्किन अच्छा होगा, चाहने से ना कुछ नहीं होता है। तो हर एक चीज़ का एक नियम होता है, हर एक चीज़ का एक डिसिप्लिन होता है। अगर हम लोग नियम के अनुसार कोई भी चीज़ को फॉलो करें तो जाहिर सी बात है वही चीज़ में we will become successful. Similarly skin care, skin care का ये जो प्रोसीड्योर, ये जो एक रेजिम है, इसका एक रेजिम होता है, इसका एक तरीका होता है, प्रॉपर तरीका से अपना स्किन का केयर लेना। कॉस्मेटिक्स के लैंग्वेज में हम उसी को ही बोलते हैं C T M P. C T M P का मतलब है सी मीन्स क्लेंजिंग, क्लेंजिंग के साथ साथ उसका और भी एक मीनिंग होता है डीप क्लेंजिंग। फिर T, T stands for treatment, M stands for moisturise and P stands for protection, right? मैं बहुत सिंपल तरीका से आप लोगों को बोल रही हूँ सो that कोई भी अगर कंफ्यूजन, कोई भी डाउट, कोई भी क्वेरीज होगा, so it will be clear to you. तो सी टी एम पी अगर क्लिनजिंग, टोनिंग, मॉइस्चराइजिंग, प्रोटेक्शन, कोई भी चीज़, कोई भी इंसान दिन में दो बार प्रॉपर तरीका से इसको फॉलो करे, क्वाइट ऑब्वियस इनका जो स्किन होगा, इनका जो त्वचा होगा, वो बहुत अच्छी तरह से ग्रो करेगा, वो बहुत क्लीन होगा, क्लियर होगा और उसमें एक अलग से एक चमक आ जाएगा, राइट? और वही चीज़, वही चमक, वही ग्लैमर हम लोगों को मिल सकते हैं through Modicare product, right? तो ये सब चीज़ को बोलने से पहले मैं थोड़ा बहुत आप लोगों को बोलूँगी। कभी-कभी ना हम लोग एक गलत फहमी में रहता है कि मेरा ऑयली स्किन है, मेरा ड्राई स्किन है, मेरा कॉम्बिनेशन स्किन है।
सीजन के हिसाब से भी हम लोगों का स्किन में थोड़ा बहुत चेंजेस आते हैं। Not only that not only that usually कभी कभी हम लोग देखते हैं कि टी जोन टी जोन जैसे फोरहेड, नोज और chin, T zone, C zone, cheeks और बटरफ्लाई जोन जो आंखों के नीचे को जो एरिया होता है। जोन का मतलब है area, right? T zone, forehead, nose, chin, C zone, cheek and butterfly zone, आंखों के नीचे जो एरिया है। कभी कभी हम लोग देखते हैं कि पर्टिकुलर इस एरिया से ना बहुत ज़्यादा से ज़्यादा टाइम ऑयल सिक्रेशन होता है और हम लोग यही पकड़ लेते हैं कि ज़रूर मेरा OILYSKIN है और हम लोग भागा दौड़ी में बाजार में जाते हैं, OILYSKIN का प्रोडक्ट खरीद के खुद के ऊपर अप्लाई करते हैं और उससे क्या होता है, मेरा जो स्किन है वो स्किन ऑटोमेटिकली कन्वर्ट हो जाता है कोई कॉम्प्लिकेटेड स्किन में, सेंसिटिव स्किन में। तो अगर हिसाब से देखा जाए, इंसान के पास तीन टाइप का स्किन होता है, एक OILYSKIN, एक ड्राई स्किन, एक normal to combination skin. Usually हम लोग ये तीन स्किन लेके ही जन्म लेते हैं, oily skin, normal to combination skin and dry skin. और कभी-कभी हम लोगों को ये समझ में नहीं आता है कि मेरे स्किन के लिए पर्टिकुलर कौन सा प्रोडक्ट सही रहेगा, तो उसके वजह से हम लोग क्या करते हैं, कभी गलत प्रोडक्ट इस्तेमाल कर लेते हैं और उस गलती के कारण हम लोगों का जो नॉर्मल स्किन होता है वो पूरी तरह से कन्वर्ट हो जाता है किस स्किन से, सेंसिटिव स्किन में, राइट? तो जिसका OILYSKIN होता है उसका पूरा skin means O zone, O zone means entire area से ऑयल सिक्रेशन होता है, क्लियर? जो ड्राई स्किन वाले हैं वो जितना भी मॉइस्चराइजर डाले, कुछ भी करे, स्किन अल्टीमेटली रूखा सूखा रहता है। जो नॉर्मल टू कॉम्बिनेशन स्किन वाले होते हैं उनका टी जोन, उनका सी जोन और उनका बटरफ्लाई जोन से ऑयल सिक्रेशन होता है। तो फिर हम लोगों को वो समझ में आ जाता है कि वो इंसान का जो स्किन है वो नॉर्मल टू कॉम्बिनेशन स्किन के अंदर पड़ रहा है, क्लियर? और उसके साथ साथ कभी-कभी हम लोगों के फेस में बहुत ज्यादा कॉम्प्लेक्स आ जाता है। इंसान का 50 साल का उम्र हो गया, फेस पे पिंपल्स आ गया। इंसान का 30 साल का उम्र है, चेहरा देख के लग रहा है कि 50 साल का है। तो ये सब स्किन को हम लोग बोलते हैं सेंसिटिव स्किन, क्योंकि उसमें ज्यादा पिंपल्स, फ्रिकल्स, पिगमेंटेशन, बहुत सब फाइन लाइंस, ये सब चीज बाहर आ जाते हैं। तो ये सब स्किन को हम लोग बोलते हैं, अ, सेंसिटिव स्किन। अभी हम आप लोगों को, अ, मैंने एक बास्केट बनाया, बास्केट के हिसाब से स्किन केयर के बारे में थोड़ा नॉलेज देने वाली हूँ। फर्स्ट मैं आ रही हूँ OILYSKIN को लेके। अभी मैं जो जो चीज बोलूंगी ये एक टोटल बास्केट में है।
नॉट नेसेसरी एक इंसान को हर एक प्रोडक्ट खरीदना ज़रूरी है। मैंने ये बास्केट इसीलिए बनाया, एक सेल्स पर्सन के तौर से तौर पर बनाया, एज अ सेल्स पर्सन से एंगल में बनाया। हम लोगों का यूजुअली क्या होता है, आप लोग देखो, मेरा बजट ज़्यादा नहीं है, मेरा पॉकेट में पैसा बहुत कम है। मैं कोई दुकान में गया तो मैं दुकान को दुकानदार को बोल रही हूँ कि मेरे फेस में जो पिंपल है, क्या चीज़ डालने से मेरा फेस में पिंपल कम होगा। अभी दुकानदार मुझे पांच प्रोडक्ट ऑफर किया, बोल रहे हैं कि मैडम जी आप पांच प्रोडक्ट यूज़ कीजिए, आपका ये जो पिंपल है, पिंपल का जो मार्क है पूरा फेस से हट जाएगा। पर मेरे पास तो बजट ही नहीं है। तो जब मेरे पास बजट नहीं है, इंसान ज़्यादा से ज़्यादा टाइम क्या करते हैं, पांच प्रोडक्ट तो नहीं खरीद सकते भाई, इतना पैसा तो नहीं है मेरे पास। हम उस दुकानदार को बोलते हैं आप एक काम करो भैया, पांच प्रोडक्ट अभी नहीं ले सकते, अभी आप मुझे बोलो कि कौन सा दो प्रोडक्ट लेने से मुझे हाथों हाथ अभी रिजल्ट मिलेगा, कौन सा दो प्रोडक्ट अभी मेरा पर्पस सर्व करेगा। तो आउट ऑफ फाइव प्रोडक्ट्स जो दुकानदार होता है वो दो प्रोडक्ट सजेस्ट करते हैं कि मैडम जी आप ये लो, ये दोनों से आपको बहुत राहत राहत मिल जाएगा, सेवेंटी परसेंट तक काम होगा। जब आपका फेस थोड़ा सही होने लगेगा आप आके बाकी प्रोडक्ट लेके जाना। एंड यूजुअली हम लोग वही करते हैं। This is the marketing procedure, this is the marketing strategy. तो वही चीज मैंने भी आप लोगों के साथ, आप लोगों को करने के लिए बोल रही हूँ। तो that is the reason I have also prepared a basket. तो मेरा पहला जो बास्केट है वो बास्केट है, it is totally based on oily skin. तो जो ऑयली स्किन वाले हैं, जिनके मुंह पे बहुत सारे पिंपल्स हैं और जिनके मुंह पे पिंपल्स नहीं भी है पर पिंपल प्रोन स्किन है, दैट मीन्स पिंपल होने का संभावना है, उन लोग को हम लोग रेकमेंड कर सकते हैं apricot and tea tree oil cleanser. It is a face wash, वो दो टाइम यूज कर सकते हैं। जिनका ऑयली स्किन है, जिनका मुंह पे पिंपल है, जब वो लोग घर के बाहर निकलेंगे, निकलने से पहले वो लोग फेस के ऊपर एज अ सनस्क्रीन लोशन के जगह पे वो लोग जेल अप्लाई कर सकते हैं। वो है S P F fourteen gel. Modicare का एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है S P F fourteen gel, जो सनस्क्रीन का काम करेंगे। क्लियर? उसके साथ साथ जिनके फेस पे पिंपल है उनके लिए मैं खास करके बोलना चाहती हूँ, रात को सोने से पहले छोटा सा कटोरी में neem and rosemary face pack आप लोग लीजिए और उसके साथ साथ फ्यू ड्रॉप्स ऑफ, क्या बोलते हैं उसका, few drops of tea tree oil लीजिए, उसको अच्छे से मिला लीजिए। जहां जहां पे पिंपल है उस पिंपल एरिया में आप डॉट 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 करके लगा के पूरा रात छोड़ दीजिए। सुबह उठ के अच्छा से अपना मुंह धो लीजिए। कंटिन्यूसली अगर आप ये चीज़ चार से पाँच दिन करोगे, आप लोग खुद नोटिस करोगे कि आपका जो पिंपल है वो धीरे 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 बड़ा होके ये वो पूरा मच्योर हो गया, पक गया। और पिंपल जब हट जाता है ना हम लोगों के फेस से, कभी-कभी एक मार्क भी छोड़ के जाते हैं, काला स्पॉट, देखने में बहुत खराब लगता है। फेस का जो ब्यूटी होता है वो ब्यूटी भी खत्म हो जाता है। तो अगर आप लोग वो neem and rosemary face pack में टी ट्री ऑयल डाल के कंटिन्यूसली चार से पाँच दिन डालोगे, मैं आप लोग को एकदम मैंने एकदम आंख बंद करके बोल सकती हूँ, फेस में जो पिंपल का जो स्पॉट है वो धीरे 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 हट जाएगा। पिंपल तो हट जाएगा और वो स्पॉट भी नहीं रहेगा। So it is a very important thing. उसके साथ साथ मोदी केयर के पास एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट है, वो है डी टेन पैक। और एक ऐसा प्रोडक्ट है, it is applicable for all skin type, जिसके फेस पे पिंपल है वो भी इस प्रोडक्ट यूज कर सकते हैं। डी टेन पैक जब भी आप लोग अप्लाई करोगे, आप लोग खुद ही नोटिस करोगे कि एक ठंडा ठंडा कूल कूल फीलिंग हो रहा है, क्योंकि इसके अंदर है पिपरमेंट ऑयल। थोड़ी देर बाद आप लोग नोटिस करोगे कि एक बर्निंग सेंसेशन हो रहा है, क्योंकि उसके अंदर है क्लोव ऑयल। और 10 मिनट बाद जब ये डी टेन फेस पैक को आप फेस से हटा दोगे, आप लोग खुद ही नोटिस करोगे कि आपका फेस एकदम क्लीन एंड क्लियर हो गया, फेस में एक अलग से चमक आ गया, क्लैरिटी आ गया स्किन में, क्योंकि इसके अंदर है तुलसी ऑयल। और D tan pack it is it is applicable for all skin type my dear friends. और ये एक प्रोडक्ट है जो हर एक जगह में आप लोग डाल सकते हो, फेस में, नेक में, फिर बैक में। लेडीज लोग जो साड़ी पहनते हैं, ब्लाउज में जितना तक कट रहता है ना, वो जगह भी ब्लैक हो जाता है, उधर भी डाल सकते हो। इंसान स्लीवलेस पहनते हैं तो स्लीव में भी पूरा एकदम काला हो जाता है, टैन आ जाता है, हर एक जगह में आप डाल सकते हो। जो जो एरिया आप एक्सपोज हो जाता है ना सन रेज में, और अल्टीमेटली जहाँ पे टैन आ जाता है, हर एक जगह में आप लोग डाल सकते हो डी टेन पैक। क्लियर? उसके साथ साथ मोदी केयर ने एक बहुत अच्छा प्रोडक्ट का इंट्रोडक्शन किया। It is one of my favourite product और उसका नाम है मूड माड मास्क, काला रंग का मुल्तानी मिट्टी। और कहा जाता है कि वर्ल्ड में सबसे सुंदर जो लेडी थी उसका नाम क्या है? क्लियोपत्रा। उनका जो रूप है, उनका जो रूप रंग का जो रहस्य है, जो ब्यूटी सीक्रेट है, वो है काला रंग का मुल्तानी मिट्टी से। So it is a very special product which Modicare has launched. ये जेंट्स एंड लेडीज दोनों यूज कर सकते हैं और यस, डी टेन पैक भी जेंट्स और लेडीज दोनों यूज कर सकते हैं। ये मूड मड मास्क आप लोग हफ्ता में दो बार यूज करो, डी टेन पैक हफ्ता में एक बार यूज करो। अभी तो लॉकडाउन पीरियड में लोगों के पास प्रोडक्ट का भी क्राइसिस है, अगर क्राइसिस नहीं है तो हफ्ता में दो बार यूज करो, अगर क्राइसिस है तो हफ्ता में एक बार यूज करो। और मूड मड मास्क का जो कमाल है ना, आप लोग पहले उसको डालो, डालने के बाद टेन मिनट्स फेस के ऊपर रखो, दस मिनट बाद उसको थोड़ा ल्यूक वार्म वाटर से मुंह को धो लो, धीरे धीरे वो हट जाएगा। जब हट जाएगा आप लोग खुद ही नोटिस करोगे फेस में एक अलग से निखार आ गया, क्योंकि इस पर्टिकुलर प्रोडक्ट में एक टेक्नोलॉजी है, उसका नाम है एड्जॉर्प्शन टेक्नोलॉजी। उससे क्या होता है, हम लोगों के फेस के अंदर जो डार्क हेड्स है, ब्लैक हेड्स है, टॉक्सिन है, हाथों हाथ वो पूरा सरफेस में आ जाता है। स्किन के अंदर जितने सारे मैले हैं, जितने सारे हैं, वो पूरा बाहर निकल आते हैं। It is a very good product, very premium product और डायरेक्ट सेलिंग इंडस्ट्री में किसी के पास ऐसा प्रोडक्ट नहीं है। So it is a must product for oily skin. उसके साथ साथ मैं डिस्कशन करने वाली हूँ मोदी केयर का अभी जो सुपर डुपर हिट प्रोडक्ट है अर्बन कलर का एंटर प्रो वाइट का सीरीज। तो प्रो वाइट को सबको पता है, इसमें four in one radiance technology है। प्रो वाइट का सबसे जो प्लस पॉइंट है, अगर कोई इंसान 50 डिग्री टेम्परेचर में भी प्रो वाइट डाल के घर से बाहर निकल रहा है ना, तब भी उसके ऊपर कोई नेगेटिव इंपैक्ट नहीं आएगा। क्या होता है ना, जब हम लोग बाहर जाते हैं और सन रे फेस के ऊपर आता है ना, इमीडिएटली एक चीज का प्रोडक्शन होता है, उसको हम लोग बोलते हैं मेलानिन। पर ये मेलानिन प्रोडक्शन हम लोग कभी बंद नहीं कर सकते हैं। What we can do is we can control, we can control the melanin production. Pro white डालने से क्या होता है, प्रो वाइट मेलानिन का ये जो प्रोडक्शन है, बहुत सिंपल तरीका से बोल रही हूँ, ज़्यादा साइंस में मत जाना है, वो इसको कंट्रोल करते हैं और कंट्रोल के साथ साथ फेस में एक वाइटनिंग इम्पैक्ट ला देते हैं। नॉट ओनली दैट, हम लोगों का स्किन ताज़ा रहता है, ताज़ा, this weight is very important. और धीरे धीरे यूज़ करने से स्किन में जो ब्लैक स्पॉट है, ब्लैक स्पॉट हट जाता है और जो अनइवन स्किन टोन है वो इवन हो जाता है। तो पूरी तरीका से स्किन का प्रॉपर वे में प्रोवाइड केयर लेता है। और इसके अंदर सनस्क्रीन का फैक्टर भी है। तो ये प्रोवाइड जो लोशन है, लोशन एक लंबा एक बॉटल है और lotion it is totally dedicated for oily skin. ये लोशन डालकर भी आप लोग बाहर निकल सकते हो क्योंकि इसके अंदर एसपीएफ का फैक्टर है। तो प्रोवाइड लोशन यूज करने से पहले मैं सबको ये रेकमेंड करूंगी, आप पहले आप पहले प्रोवाइड का सीरम यूज करो, सीरम के साथ साथ आप लोग फिर प्रोवाइड का लोशन यूज करो। पहले serum followed by Pro White का लोशन। और उसके साथ साथ मैं ऑयली स्किन वालों को और भी एक चीज़ सजेस्ट करना चाहती हूँ, वो है आंवला एंड एलोवेरा जूस। अगर आप एलोवेरा जूस ना भी लेना चाहते हो, प्लीज़ टेक आंवला जूस। डेली सुबह नींद से उठने के बाद एक ग्लास गुनगुने पानी में, ल्यूकवार्म वाटर में 20 एम एल आंवला जूस मिला के पी लीजिए। पीने के आधा घंटा तक कोई भी सॉलिड फूड मत लीजिए। और अगर किसी को गैस्ट्रिक का प्रॉब्लम है, एसिडिटी का प्रॉब्लम है, गैस का प्रॉब्लम है, उनके लिए मैं बोलना चाहती हूँ, आप लोग ना थोड़ा बहुत उसके साथ हनी मिला लीजिए। हनी हनी अगर मिला लोगे आप लोग खुद ही नोटिस करोगे ये जो एसिडिटी का प्रॉब्लम हो रहा है वो धीरे धीरे हट जाएगा। पर हनी का मतलब नहीं है कि one spoon, few drop of honey, clear.
पर आंवला जूस लेने के बाद आप लोग ये भी नोटिस करोगे कि आपका जो, मैं क्या बोलूँ, जब नेक्स्ट डे आप लोग स्टूल पास कर रहे हो ना, तो ये बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट स्टूल पास हो रहा है। तो इसमें डरने की वाली डरने वाली बात नहीं है। हम लोगों के शरीर में जो टॉक्सिन है वो पूरी तरह से आंवला जूस हेल्प कर रहे हैं फ्लश आउट करने के लिए। तो ये यूरिन के माध्यम से, स्टूल के माध्यम से, कभी कभी फेस में पिंपल आ जाता है, पिंपल के माध्यम से, और मैं क्या बताऊँ, स्वेट होता है, स्वेटिंग के माध्यम से हम लोगों के शरीर से निकल जाता है। तो ये जो टोटल पैकेज मैंने आप लोगों के साथ जो डिस्कशन की हूँ, ये है OILYSKIN के लिए। और मैं ये चीज़ बोलूँगी, जैसे क्या होता है ना, हम लोगों का कपड़ा कपड़ा में कभी कभी ऐसा स्टेन आ जाता है कि वॉशमेट से भी धोने के बाद भी वो नहीं जाता है। तो इन दैट केस हम उस कपड़े को भेजते हैं कहाँ पे, और ड्राई क्लीनिंग के लिए। होता है ना, डिटर्जेंट पाउडर से भी नहीं जाता है, तो हम लोग भेज देते हैं ड्राई क्लीनिंग के लिए। सिमिलरली हम लोग डेली तो अपना फेस का प्रॉपर तरीका से टेक केयर कर रहे हैं, हम लोग डेली दो टाइम फेस वॉश कर रहे हैं। पर फेस वॉश जब हम लोग कर रहे हैं ना, हम लोग अपना फेस का क्या कर रहे हैं, क्लिनजिंग कर रहे हैं। क्लिनजिंग, ये सिंपल सी बात, क्लिनजिंग। पर हमेशा क्लिनजिंग से ही पूरा जो मैला है वो पूरा नहीं जाता है, पूरा डर्ट नहीं जाता है। कभी कभी डीप क्लिनजिंग करना भी बहुत ज़रूरी है। तो डीप क्लिनजिंग का मतलब है स्क्रबिंग। हफ्ता में एक बार हम लोग स्क्रबिंग करेंगे, राइट। और एक चीज ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है, हम लोगों के पास दो स्क्रब है, एक है एवोकाडो और एक मोरक्कन। एवोकाडो स्क्रब का जो ग्रैन्यूल है, जो दाना है, वो मोटा मोटा है, राइट। तो जिनके फेस में बहुत सारे ब्लैक हेड्स है, व्हाइट हेड्स है, ब्लैक स्पॉट है, उनके लिए एवोकाडो फेस स्क्रब, और कोई भी जेंट्स भी एवोकाडो स्क्रब यूज कर सकते हैं। और लेडीज के लिए मैं सबको बोलूंगी, आप लोग यूज कीजिए मोरक्कन आर्गन ऑयल स्क्रब, हफ्ता में एक बार ही यूज कीजिए। और नॉट ओनली दैट, अगर किसी के स्किन में पिंपल है तो पिंपल वाला एरिया छोड़ के बाकी एरिया में आप लोग स्क्रबिंग कर सकते हो। तो this is all about oily skin. और OILYSKIN वाले के लिए मैं और भी बोलना चाहती हूँ, रात को सोने से पहले याद करके प्रो वाइट का सीरम अप्लाई कीजिए, फॉलोड बाय प्रो वाइट का नाइट क्रीम। प्रो वाइट का जो नाइट क्रीम है वो पूरा आम जनता के लिए है, it is applicable for all skin type. आप रात को सीरम के साथ साथ प्रो वाइट का नाइट क्रीम यूज कीजिए। You will you will get to see a very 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 good skin. Skin को ताज़ा रखने में ये जो प्रोवाइट का जो सीरीज है ये माहिर है। कभी डिटेल्स भी प्रोवाइट के संग संग ये बारे में बोलेंगे, क्योंकि अभी टाइम भी नहीं है, वीडियो भी कर रहा है, एक एक चीज़ में ज़्यादा टाइम भी जा रहा है। नेक्स्ट मैं आप लोगों के सामने डिस्कशन करूंगी, मेरा नेक्स्ट वीडियो जो होगा वो है ड्राई स्किन के ऊपर। Thank you so much friends.